जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 25 जनवरी 2021 के डे टू डे के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जो कि आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगे। हमारी डेली करंट अफेयर की वीडियो आती है, उसको आपने ज़रूर शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपने वीडियो को लाइक करना है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जो कि आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट एग्जाम्स को। ये आपके लिए रहेगा एक साल के लिए। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी 100% श्योर सक्सेस के लिए आप Vijaypath Defence Education में अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। सो, आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, गुजरात सरकार ने हाल ही में ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो गुजरात सरकार ने हाल ही में ड्रैगन फ्रूट का नाम बदल दिया है और उसका नाम रखा गया है कमलम फ्रूट। तो ऑप्शन ए जो है ये इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने सबसे पहले निम्न में से किस पड़ोसी देश को 1.5 कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड के डोज अनुदान सहायता के तहत उपहार किए हैं? तो भारत ने सबसे पहले जो है उसका पड़ोसी देश है भूटान, उसको सबसे पहले 1.5 कोरोना वैक्सीन कोविशील्ड के डोज अनुदान सहायता के तहत जो है उसको गिफ्ट किए गए हैं। तो ऑप्शन इसका सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा भारतीय विकेट कीपर बल्लेबाज सबसे कम 27 पारियों में 1000 रन बनाने वाला पहला भारतीय बल्लेबाज बन गया है? तो ऐसा जो हमारा भारत का पहला विकेट कीपर बल्लेबाज है उनका नाम है ऋषभ पंत। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही हो जाएगा, जिन्होंने सबसे कम 27 पारियों में अपना 1000 रन जो है वो कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट वन है, किस राज्य के पूर्व राज्यपाल एवं उत्तर प्रदेश के पूर्व राजस्व मंत्री माता प्रसाद का हाल ही में निधन हो गया है? तो ये जो थे ये अरुणाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल थे और उत्तर प्रदेश के ये राजस्व मंत्री भी रह चुके थे। तो ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही है और इनका नाम था आ, माता प्रसाद, जिनका हाल ही में डेथ हो गई थी। नेक्स्ट वन है, गणतंत्र दिवस परेड में फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर निम्न में से कौन सी बन जाएंगी?
तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सबके लिए, तो ऑप्शन बी भावना कांत जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि गणतंत्र दिवस जो हमारा रिपब्लिक डे है 26 जनवरी को, उसमें फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर ये बनेंगी। नेक्स्ट वन है, किस देश की सरकार ने हाल ही में कोविड नाइन्टीन के प्रभावों से उभरने में मदद करने के लिए 3.7 बिलियन डॉलर के पैकेज की घोषणा की है? तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, मलेशिया जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती को किस दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है? तो हाल ही में तेईस जनवरी को जो है वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती पूरे देश में मनाई गई और केंद्र सरकार ने एक नई घोषणा की है कि तेईस जनवरी को जो है सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती होती है, तो उनके नाम पर ये पराक्रम दिवस जो है वो हर साल मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन वीडियो का, फिलिस्तीन वर्षों के बाद साल 2021 में अपना पहला राष्ट्रीय चुनाव आयोजित करने के लिए तैयारी की है। तो फिलिस्तीन ने पहली बार जो है वो काफ़ी सॉरी काफ़ी सालों के बाद जो है वो 2021 में अपना पहला राष्ट्रीय चुनाव आयोजित करने की तैयारी की है। तो ये की है 14 साल के बाद, 14 साल के बाद की है। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करें जिसमें डे टू डे के करंट अफेयर, एचपी पुलिस के नोट्स, स्टडी मटेरियल और जॉब अलर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है। सो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।